Hare Krishna. तो आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग आत्मा के विषय पे कल भी चर्चा किया था और आज हम पार्ट टू यानी उसी आत्मा की चर्चा को और थोड़ा विस्तार में समझने का प्रयास करेंगे। तो आज जब आप मेरा ऑडियो सुन रहे होंगे तो पीछे से आपको बर उनका आवाज़ आ रहा होगा, जो ठुक-ठुकाई का आवाज़ आ रहा होगा, और आपको शायद कर्टन्स का, प्लास्टिक कर्टन्स का हो जाएगा क्योंकि हमारा रिपेयरिंग चल रहा है, बैम्बू वर्क चल रहा है, तो उसके वजह से थोड़ा आवाज़ आएगा। और आपको वो प्रभुपाद बोलते थे, the more all this construction work that goes on, the noise is like kirtan noise. तो ये सारे कीर्तन के आवाज़ हैं, ठीक है। <laughs> यही समझ के आप उसको रखिए। तो आज हम स्टडी करेंगे उम, अ, ये जो आत्मा का सेकंड सेक्शन है, जो कल हमने ये प्रूव किया कि हम लोग इस शरीर से परे हैं और वो जो आत्मा है वो इस पूरे शरीर को व्याप्त करता है कॉन्शियसनेस यानी चेतना की द्वारा, या जो चेतन है वो चैतन्य जो है वो आपको एक्टिव रखता है और मैटर को अलग-अलग फॉर्म में मैनिफेस्ट होने को मजबूर करता है। जैसे आप देखिएगा कि कोई छोटा बच्चा है, छः साल का है, सात साल का है, लेकिन अगर वो आपसे प्रेम नहीं करता तो वो आपको, आप उसको हाथ दीजिए, वो ऐसा हाथ जोर से खींचता है, जबकि वो समझो पंद्रह किलो का है लेकिन वो आपको पचास किलो का लगने लगेगा। लेकिन वही आपका जो समझो बेटा है या आपका भाई है, आपका दोस्त है, वो पचास साठ किलो का भी है, इनको एक खुशी का मौका तो दोनों गले लगते हैं, एक दूसरे को उठाते हैं तो आराम से उठा लेते हैं, कुछ नहीं होता है। लेकिन वही पचास किलो का चावल का बोरिया या ग्रेन बैग या पोटैटो बैग आप नहीं उठा सकते। तो ये फ़र्क होता है कि जहाँ पे आत्मा है वो अपने आप को हल्का भी कर सकता है, वो अपने आप को जड़ भी कर सकता है, ठीक है। तो इसका बहुत कनेक्शन है स्पेस और मैटर एलिमेंट्स का। जैसे हमारा जो ये बॉडी बना हुआ है ये अर्थ से बना हुआ है। अर्थ के अंदर मैंने बताया आपको वायु, अग्नि सब कुछ है। तो अर्थ में क्या होता है, स्पेस होता है, उसको बोलते हैं ईथर। खम मनोबुद्धिर एवच, वो जो ईथर होता है वो ईथर जो ही हीट आता है तो ईथर स्पेस हट जाता है और मॉलिक्यूल्स नज़दीक आ जाते हैं, तो स्पेस हट जाता है। इसलिए हमारा इतना बड़ा शरीर जब जल जाता है तो वो इतना सा राख बन जाता है और जो स्पेस है वो चल जाता है। जैसे मैं इतना इतना मेरा सरफेस एरिया है या इतना वॉल्यूम मेरा है, अग्नि में जाने के बाद ये छोटा हो जाएगा। तो ये स्पेस हमारा अंदर ऑक्यूपाई करता है। इसलिए आ, आप चाहे तो अपने आप को हल्का बना सकते हैं, आप चाहे तो अपने आप को जड़ बना सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन योर डिज़ायर, ठीक है। जैसे हनुमान जी का आप सुनते हैं, कई लोग बोलते हैं ऐसे कैसे हो सकता है कि हनुमान जी अस्सी योजन बड़े हो गए, फिर अचानक से चींटी जैसे हो गए और उस राक्षसी के मुंह से निकल के बाहर आ गए। बिकॉज ये सिद्धि प्राप्ति होती है, ये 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 जो पावर्स हैं ये प्राप्त होती हैं। तो इससे आप क्या करते हो, ईथर को बढ़ा सकते हो, फिर ईथर को कम कर सकते हो, अपना वजन बढ़ा सकते हो, अपना वजन कम कर सकते हो, ठीक है।
जैसे मैंने आपको जो भी अभी नए नए ज्वाइन किया आपको बता दूं, बाहर कंस्ट्रक्शन चल रहा है और हवा जोर से चल रही है, तो आपको कर्टन का आवाज़ और बैम्बू का ठोकने का आवाज़ आएगा अलॉन्ग विथ my little आवाज़। तो Hare Krishna. तो आ, ये जो आत्मा है, ये इसके वजह से ये शरीर है, याद रखिए, ये शरीर के वजह से आत्मा नहीं है। देह जो है वो धारण किया गया है, देहधारी जीव कहते हैं। आत्माधारी जीव नहीं होता है, आत्माधारी शरीर नहीं होता है। शरीर यानी उसमें आत्मा है, आत्मा है तभी वो शरीर की कीमत है, वरना वो तो डेड मृत है। तो शास्त्रों में कहते हैं मंडनम लोक रंजनम, कि अगर आप जीव होते हुए भी इस शरीर को अपने मनुष्य के जीवन के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अगर आप इस्तेमाल नहीं करते हैं तो केवल आप मंडनम लोक रंजनम, यानी केवल आप इस शरीर को आ, आ, मुर्दे को सजाने का काम कर रहे हैं। मुर्दा होता है मुर्दा, उसको आप सजा दीजिए। जैसे होता है जो जो मर जाते हैं तो देखिए उनको प्रायः नहलाया जाता है, नया कपड़ा पहना जाता है, वो तो ठीक है एक परिवार की तरफ से होता है, लेकिन असली में वो उनके कोई काम का नहीं होता। जैसे अभी बहुत सारे कोई बॉलीवुड के एक्टर्स चले गए तो लोग कहते हैं जब वो जिंदा था तो उनके बारे में कोई अच्छा नहीं बोलता था, अब जब चले गए तो सब अच्छा अच्छा बोलते हैं, जब जिंदा है तब बोलना चाहिए, तो बात तो सही है, लेकिन जाने के बाद मेमोरीज में लोग याद रखते हैं तो बता देते हैं। तो हमारा जो शरीर है ये हम जब तक इसको इसके ध्येय के प्राप्ति के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे तब तक हम आत्मा के स्तर पे काम कर रहे हैं। जैसे कोई वायर है, वो वायर अगर आप किसी ऑब्जेक्ट को जोड़ दें तो वो ऑब्जेक्ट में अगर करंट नहीं बह रहा है तो फिर वो वायर उसे जोड़ के फ़ायदा नहीं है। अगर उसमें बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस है तो वो फ़ायदे का नहीं है। तो वैसे ही ये जो शरीर है इसको वेदों में कहा गया है। वेदों का पहला वेदांत सूत्र में 555 वर्सेज हैं। किसी दिन मौका मिलेगा तो वो भी पढ़ा दूंगा। ये सब पढ़ाने के लिए बोर्ड वगैरह चाहिए रहते हैं और शायद फेसबुक का सेटअप समा उसका वीडियोस बनाएंगे हम लोग। तो फर्स्ट वर्स है वो कहते हैं अथातो ब्रह्म जिज्ञासा। सोचिए वेदांत सूत्र इतना स्ट्रांग चीज है, लेकिन उसका पहला श्लोक जो है वो चालू होता है अथातो ब्रह्म जिज्ञासा। अथातो यानी देयरफॉर। कोई भी बुक हो, कोई भी फिलोसॉफिकल बुक हो, कोई भी नॉवेल हो, कोई भी केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथ्स, कोई भी बुक देयरफॉर से चालू नहीं होता, देयरफॉर बाद में आता है। हम मैथमेटिक्स में भी इक्वेशन जब हम लोग क्वेश्चन आंसर करते हैं तो L H S R H S से करते रहते हैं, तो बाद में आता है therefore L H S is equal to R H S, है ना। तो वैसे जो देयरफॉर है वो अंत में आता है, लेकिन यहाँ वेदांत सूत्र यानी वेदों के ग्रंथ में सबसे पहला श्लोक आता है अथातो। अथातो मीन्स देयरफॉर, इसलिए। तो देयरफॉर क्यों कहा गया अथातो ब्रह्म जिज्ञासा? अब आप ब्रह्म की जिज्ञासा करिए। वो इसलिए कहा गया है क्योंकि आप ये पढ़ सकते हैं, मतलब आप मनुष्य हैं, और आप अगर मनुष्य हैं तो अगर आप मनुष्य हैं और ये पढ़ सकते हैं तो अब आपका कर्तव्य है कि आप आध्यात्मिक जीवन की जो चिंता है वो करिए। आप जो आध्यात्मिक जीवन का लक्ष्य है उसको प्राप्त करिए, क्योंकि मनुष्य शरीर और जो प्राणी शरीर है इसमें फ़र्क होता है। हाँ, महाभारत में कहते हैं आहार निद्रा भय मैथुनम च सामान्यमेतत् पशुभिः नराणाम धर्मो हितेषाम अधिको विशेषो धर्मेण हीन पशुभिः समानः। कि जो मनुष्य जीवन है ये प्राणी जीवन से अलग कैसे? तो इनमें चार चीज़ सेम है। क्या सेम है? आहार, निद्रा, भय, मैथुन। खाना पीना, सोना और शौचालय को जाना, फिर पुत्र प्राप्ति करना, ये सब सब में कॉमन है। और अपने रक्षण के लिए दूसरों को मारना या अपने बचाव के लिए कुछ करना। हाँ, एम आई टी प्रसन्न करे। Even in Patanjali yoga sutra starts from therefore अथ यग यग यजन्वासनम। वाह <laughs> और एक श्लोक मिल गया। हाँ, बड़े बड़े विद्वान बैठे हैं इसमें, बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा। मित प्रसन्न नाम है, एम आई टी प्रसन्न, इनसे पता नहीं इनका नाम क्या है, पर ये कह रहे हैं कि पतंजलि योग में भी जो योग सूत्र हैं जो, तो उसमें भी ये अथ अथ देयरफॉर, क्योंकि आप योगासन कर सकते हो इसलिए। <laughs> वाह, बहुत सुंदर, अच्छा लगा, वेरी गुड। ऐसे कमेंट्स बहुत ही सबके लाभदायक होते हैं, सबके बेनिफिश बेनिफिट्स के लिए होते हैं। तो उन्होंने जो हमारा शरीर है, ये चार काम तो मनुष्य भी कर रहे हैं, प्राणी भी कर रहे हैं, लेकिन एक चीज़ है जो मनुष्य कर सकते हैं, प्राणी नहीं कर सकते, वो है जिज्ञासा। आप किसी कुत्ते को लात मार दो तो वो चले जाएगा, भौंकेगा, वो अपना इंस्टिंक्ट से जिएगा। मनुष्य इंस्टिंक्ट के अलावा क्वेश्चन करने की ताकत भी रखता है। वाई, ये जो हमारी मीडिया है ना, मीडिया वो करते रहते हैं ना, वाई आपने ऐसा क्यों किया, मंत्री जी बताइए, वाई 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 वाला क्वेश्चन बहुत रहता है। तो ये वाई जो है वो गॉड की तरफ डायरेक्टेड होना चाहिए। Who who am I, where have I come from, मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, मैं किसके लिए बना हूँ, ये सोचना मनुष्य का काम है। अथा तो देयरफॉर, अब आप जो है, हाँ, मित है बोलते ही स्पेलिंग एम आई टी हो जाता है। ओ, क्योंकि मैं एम आई टी कॉलेज में प्रीचिंग करता था, इसलिए मुझे लगता था कि एम आई टी का कोई स्टूडेंट है, <laughs> लेकिन ये मित प्रसन्न जी हैं। ठीक है, कोई बात नहीं। मेरे दो दो आईडीज़ हैं, तो दो दो आईडीज़ में अलग अलग फ्रेंड्स हैं। इधर से इधर रिक्वेस्ट मत भेजिएगा, क्योंकि आप एक आईडी में है तो बस हो गया, क्योंकि मैं दूसरा आईडी जो खोलता हूँ वो नए लोगों को ऐड करने के लिए। और तो यहाँ पे आत्मा जो है इसकी अपनी शक्ति है कि ये कोई भी देह धारण कर सकता है। इसी देह में रहते हुए भी कई बार देखिए, जब हम सोते हैं तो जब हम सोते हैं तो आँख, कान, नाक बंद हो जाता है या थक जाता है या सुप्त हो जाता है। उस टाइम माइंड जो है वो एक्टिव रहता है। तो माइंड क्या करता है, उस माइंड के स्फीयर में जो अवेलेबल है, आत्मा तभी भी सोया नहीं रहता है। आप ये मत सोचिए ये सो गया, सोया तो वो शरीर है, शरीर का एक लिमिटेशन है तो थक गया और वो रात का समय हो गया है, वो सो गया।
हम्म? अभी लोगों को कोरोना के क्वारंटाइन में लोगों को नींद नहीं आ रही, क्योंकि दिन में सो रहे हैं, फिर रात को उनको पता नहीं चल रहा है दिन है कि रात है, बस कैसे तैसे लॉकअप में फंसे हैं। अब जो ही सरकार ने वो लीकर का शॉप खोल के दे दिया है, तो लोग बारह बारह घंटे लीकर के लाइन में खड़े, कम से कम लाइन में खड़े होके लीकर लेना चाहते, को भूलना चाहते कि वो दुखी है। <laughs> लेकिन जो मनुष्य होते हैं, जो सतर्क होते हैं, सचेत होते हैं, वो शरीर के सुप्त अवस्था में भी जो आत्मा है वो जागा रहता है, और वो क्या करता है, मन के स्तर पे जाके वो मन का इस्तेमाल करके एक सपना देख के आ जाता है, तो वो एक जीवन जी के आ जाता है। इसलिए आप सपने में देखिएगा, आप कभी भी अपने आप को देख नहीं सकते। ड्रीम्स में अगर आप अपने आप को देखिएगा तो आप नहीं दिखिएगा, बिकॉज एक्चुअली आपको बॉडी, वो बॉडी जाता नहीं उधर, वो मेंटल स्फीयर है, वो फिजिकल स्फीयर नहीं है। फिजिकल स्फीयर ये पांच धातु का है, earth, water, fire, air, ether, और मेंटल स्फीयर अलग होता है। इसलिए आप कितना भी सपना देखिए, आपको, आपको, आप उसमें फील कर सकते हैं, लेकिन आप अपने आप को ज़्यादा देख नहीं सकते। ठीक है, तो ये हो गया, अ, अ, आत्मा का जो कर्तव्य है वो अथातो ब्रह्म जिज्ञासा है, वो अप-, अपने आप को जानने के लिए। सनातन गोस्वामी एक बहुत बड़े री-, अ, संत थे, प्राइम मिनिस्टर थे नवाब हुसैन शाह के उसमें। तो जब चैतन्य महाप्रभु से वो मिले तो वो पहला चीज़ दांतों में तिनका लेके नम्र होके पूछे चैतन्य महाप्रभु को, वो बोले कि के आमी के हमारा तापात्रय, मैं कौन हूँ और मैं ये यहाँ कैसे फंसा हूँ, मेरा कर्तव्य क्या है। लोग मुझे विद्वान कहते हैं लेकिन मैं अपना अस्तित्व तक नहीं जानता। तो जो व्यक्ति अपना अस्तित्व ही नहीं जानता वो बड़ा नेता बन जाएगा, बड़ा शिक्षक बन जाएगा, माता पिता बन जाएगा, तो वो क्या गाइड करेंगे अपने सबॉर्डिनेट्स को। इसलिए आत्मविद्या बचपन में ही बच्चों को देना चाहिए। ये जो हमने भी gurukul खोला है, ये हमने ना अनाथ आश्रम खोला है, ना हमने अमीरों के लिए खोला है। हमने ये केवल और केवल खोला है तो लोगों को आत्मविद्या प्रदान करने के लिए। एक उम्र में जब बच्चों को आत्मविद्या मिल जाए तो वो उनके, अ, जीवन भर काम आएगा, जहाँ भी वो हैं, चाहे वो जंगल में रह रहे हैं, चाहे वो सिटी में रह रहे हैं, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हैं, चाहे वो सिंपल क्लर्क हैं, या चाहे वो जूता पॉलिश कर रहे हैं, चाहे वो खेती कर रहे हैं, लेकिन इनको ये मालूम होना चाहिए कि हम शरीर नहीं, हम आत्मा हैं। ये जो भी अभी स्थिति मिली हुई है वो अभी है, और आत्मा का मैं भगवान से संबंध बना के इधर से मुक्त हो सकता हूँ। ये बेसिक ज्ञान हर व्यक्ति को होना चाहिए। इसलिए ये, अ, वैदिक ज्ञान पहले लाखों लाखों gurukul खुलते थे। अभी भी भारत में इतने सारे 650 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ज-, करीबन 6 लाख गांव हैं। अगर हर गांव में और, अ, एक gurukul खुल गया और वो, वो गांव वाले ही वो gurukul चला सकते हैं। हम लोग बहुत अच्छा सिलेबस बना रहे हैं जिसमें आत्मविद्या, ज्योतिष विद्या, वास्तु विद्या, खेती की विद्या, गाय की विद्या, स्वयं रक्षण की विद्या, शस्त्र, शस्त्र उनको चलाने की विद्या, ये सब दे देंगे तो ये वैदिक प्रथा है।
तो कभी आइएगा आप लोग लॉकडाउन के बाद gurukul जरूर आइए, हम लोग ये बहुत अच्छा प्रकल्प कर रहे हैं। अभी तो ये Ranchi का gurukul है, हम लोग अभी बिहार में मकरंदा में gurukul खोल रहे हैं, फिर हम लोग खोलेंगे हरियाणा में, हरियाणा में लैंड मिल चुका है, परभणी में खोल रहे हैं, संगमनेर में खोल रहे हैं, कोपरगांव में खोल रहे हैं, उडुपी में ऑलरेडी खुल चुका है, उसके बाद हम लोग, अ, कराड़ में खोल रहे हैं। तो ऐसे कर कर के हम लोग बहुत जगह खोल रहे हैं। भोपाल में, अ, इ-, इंदौर के आसपास खोल रहे हैं, फिर मध्य प्रदेश में केक करके कोई एक जगह है, बॉर्डर है महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश का, उधर एक जगह मिला हुआ है। तो ऐसे अनेक gurukul हम लोग जितना हमसे हो सकता है हम खोल रहे हैं। आप लोग जुड़िए, क्योंकि अगर ये आत्मविद्या हम लोगों को नहीं देंगे तो इसके असली दोषी आप और मैं होंगे। The generation is going to blame you and me, they are not going to blame. वो अपने आप पे ब्लेम नहीं लेंगे, वो हम पे ही ब्लेम करेंगे कि आपको तो मालूम था तो आपने क्यों नहीं किया। हम बड़े-बड़े बिल्डिंग में रहना चाहते हैं, ऐशो आराम से रहना चाहते हैं, तो वो तो मनुष्य की तरह हो गया जो चार चीज़ करते हैं, खाते हैं, पीते हैं, सो जाते हैं, उठ जाते हैं, बस ख़त्म। एक दिन, अ, लड़ाई करते हैं, है ना, अ, कश्मीर का टुकड़ा ये लेना चाहता है तो वो लेना चाहते हैं, चाइना लेना चाहता है, हर कोई कश्मीर का टुकड़ा चाहता है, हर कोई, हर कोई, अ, ज़मीन के लिए मर रहा है, लेकिन जो ज़मीन अवेलेबल है उधर हम लोग कुछ नहीं कर रहे हैं। लोग चाँद पे जाने की लड़ाई कर रहे हैं, लेकिन पहले प-, पृथ्वी पे शांति नहीं बना पा रहे हैं। चाँद के लोग अभी आप लोगों को तो लेंगे नहीं क्योंकि कोरोना हुआ है भैया, वो तो वो लोग बोलेंगे भैया पहले इधर आओ ही नहीं अभी। <laughs> तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। हाँ, हम्म, राघव पांडे जी कह रहे हैं पहले चार हज-, चालीस हज़ार gurukul थे और आज चालीस हैं। चार हज-, चालीस हज़ार नहीं सर, फोर लाख से ज़्यादा थे। हर गांव में छोटे छोटे gurukul होते थे, बड़े बड़े ऋषियों के बड़े बड़े gurukul होते थे जब राजा महाराजा उनको बना के देते थे। लेकिन अब राजा महाराजा है नहीं, एम एल ए एम पी अपने घर का ही तिजोरी भरने में लगे हैं, तो वो बनाएगा कौन? हम्म? आएगा कोई ना कोई तो आएगा, कोई ना कोई तो करेगा। Somebody has to bell the cat, कोई ना कोई तो ये काम करेगा, और जो करेगा वो Prabhupada जी को प्रसन्न करेगा। वो धार्मिक हमारे ऋषि मुनियों का ऋण है, ये चुकाना पड़ेगा। तो यहाँ पे, अ, जो आत्मा का ज्ञान है, ये इतना ऐसा ज्ञान है कि इसको जानने के बाद हमारे शरीर की ज़रूरतें, हमारी मन की ज़रूरतें एकदम कम हो जाती हैं। और ऐसा व्यक्ति है ना, शांति को आसानी से प्राप्त हो जाते हैं। कई लोग बोलते हैं सर मुझे मन शांत करने का मंत्र बताइए, सर मुझे मेरे घर में शांति चाहिए। अरे आपके ज्ञान में ही अशांति है तो आपको शांति मिलेगी कहाँ से? आपको ज्ञान में भी शांति होना चाहिए, आपका ज्ञान इतना पक्का होना चाहिए कि उसमें ही शांति मिल जाए। आप अज्ञान में, मतलब खुद को आप कीचड़ में डाल देंगे, बोले मुझे स-, स्वच्छ होना है, तो पहले कीचड़ से निकलिए, पहले अज्ञान से निकलिए, कम आउट ऑफ इग्नोरेंस, तो अपने आप आपको ज्ञान जो है वो शांति दे देगा। कई बार मैं, मेरे को लोग पूछते हैं, मेरे जो पहले के दोस्त थे वो बोलते थे अरे पहले तू अलग था, अब एकदम शांत हो गया, तू कैसे क्या सुधर गया? <laughs> तो ये सुधर गया तो कोई मैं इंजेक्शन लेके नहीं आया हूँ। वही है जो Prabhupada जी की कृपा से हमने जो ज्ञान सुना, हमारे सीनियर से सुना, गुरु महाराज से सुना, अनेक वैष्णव से सुना, संत महात्माओं के ग्रंथों को पढ़े, उनसे समझा।
तो समझ में आया कि ये जीवन का लक्ष्य क्या है, करना क्या है। और मनुष्य जैसे भी आप बहुत सुखी रह सकते हो, आप विद्या विद्या सबसे बड़ा धन है, इसको आप प्राप्त कर सकते हो। और ज़मीन तो कहीं भाग के नहीं जाने वाला। अभी तो जब वर्ल्ड वॉर हो जाएगा तो प्रभुपाद ने बोला when world war three will happen you will have ample of land, आपको कुछ टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन वो एम्पल ऑफ लैंड में आप करोगे क्या, ये सीखना जो भी ज़रूरी है। तो क्वारंटाइन लॉकडाउन लॉकडाउन खत्म होगा तो आइएगा, सीखिएगा ज़रूर। चित्रकेतु करके एक राजा थे। ये जो राजा थे, ये आत्मा का ज्ञान ऐसा नहीं कि मैं आज दे रहा हूँ या प्रभुपाद जी ने दिया है उससे पहले, ये अनादिकाल से आ रहा है। भगवान बोलते हैं जो गीता अर्जुन मैंने तुम्हें बताई आज नहीं बताया, मैंने राजा इक्ष्वाकु को भी बताया था। मनु इक्ष्वाकवे बरोबर, मैंने मनु को बताया, मनु ने इक्ष्वाकु को बताया कि करते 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 नीचे आ, सभी लोगों को ज्ञान हुआ। यहाँ Jharkhand में जितने भी मुंडा सरनेम के लोग होते हैं, ये सब इक्ष्वाकु डायनेस्टी के होते हैं। हाँ, बिरसा बिरसा मुंडा जिन्होंने फाइट किया था, हाँ, ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट, है ना। तो कई बार हम महाराष्ट्र में या साउथ इंडियंस को ये नाम मालूम नहीं होता है, लेकिन बिरसा मुंडा ये ये वॉरियर स्पिरिट कहाँ से आई, क्योंकि वो इक्ष्वाकु डायनेस्टी के थे। तो आ, ये जो चित्रकेतु थे, ये राजा थे और चित्रकेतु की हजार रानियाँ थी, तभी वो लोग मेंटेन कर लेते थे। अब ये मत पूछिए सर कैसे क्या पॉसिबल है, वो ठीक है, वो तो वो जमाने का था तभी कर सकते थे। अभी तो एक गर्लफ्रेंड से दूसरे गर्लफ्रेंड में आदमी का जान निकल जाता है, खर्चा करते करते आदमी कंगाल हो जाता है। तो संतोष कुमार अंकल, आपका हैप्पी बर्थडे आज आपको <laughs> आपका बर्थडे ऑनलाइन पता चले इसलिए हैप्पी बर्थडे। और ये चित्रकेतु जो थे, इन्होंने, ये राजा थे और इनके हजार रानियां होने के बावजूद इनको एक बेटा नहीं हो रहा था, एक पुत्र नहीं हो रहा था। तो ऐसा कहते हैं कि अगर अगर विद्या ना हो, अगर ये पुत्र ना हो तो व्यक्ति जो है वो आ, वो औरत को बांझ कहलाता है, या वो व्यक्ति जो है वो बैरन लैंड में जी रहा है, ऐसा माना जाता है। घर में जितने बच्चे हों उतना अच्छा है, वो माता जी के लिए भी अच्छा है। आजकल का क्या हो गया, लोग इकोनॉमिकल कैलकुलेटेड जीवन जीते हैं, इसलिए लोग एक दो बच्चा ही चाहते हैं। लेकिन जितना मेरा साइकोलॉजिकल स्टडी है, जितना मैं शास्त्रों को पढ़ा हूँ, जितना मैं वैदिक ज्ञान को जानता हूँ, कम से कम पाँच से छः बच्चे घर में होने चाहिए, तब जाके वो घर घर जो है हरा भरा रहता है। अभी सरकार जो है वो दो बच्चों पे लिमिटेड कर रही है, और कई बार हिंदू समाज जो है वो मुस्लिम समाज से एनवीएस होके बोल देता है कि नहीं नहीं अरे दो ही बच्चे रखो, उनको भी बंद करो। ठीक है, वो वो एक आपका पॉलिटिकल गिमिक हो सकता है ये सब, लेकिन भगवान ने क्रिएशन में इतना दिया है कि आप दस दस बच्चे भी रखोगे। पहले हर बच्चों को दस दस बच्चे होते थे, हर आदमी को, और सब सुखी रहते थे। हाँ भाई हमारे संतोष अंकल हैं, इनको पूछ सकते हैं, हमारे परिवार में हमारे घर वाले छः छः थे, नौ बड़े थे। अभी हम लोग दो हैं तो सब सेपरेटेड न्यूक्लियर फैमिली, सब एवरीबडी is taxed, ना प्रेम है ना भाईचारा है। तो ये ये कहीं ना कहीं डैमेजिंग है सोसाइटी के लिए। सरकार कितना भी रूल बना ले, बिकॉज नेचर जो चाहती है वही अंत में होने वाला है। आप रूल्स बना लीजिए, सरकार से तो ये कोरोना नहीं बचा जा रहा है, सरकार से तो मतलब पॉपुलेशन कंट्रोल के नाम पे वो पॉपुलेशन को इसलिए कंट्रोल कर रही है ताकि वो आपको कंट्रोल कर सके। अरे भैया तुम्हें कंट्रोल करने के लिए बोला कौन है? Already the creator is controlling every living entity. हाथी से लेके चींटी तक को काम भगवान कर रहे हैं। सरकार को बीच में क्रेडिट खाने की जरूरत नहीं है। वो पाँच पाँच साल में जो बदलने वाली, कभी चोरों की सरकार, कभी ईमानदार सरकार, फिर चोरों की सरकार, हाँ वो जरूरत नहीं है। अब कौन ईमानदार है कौन चोर है आप लोग डिसाइड करिए। लेकिन क्वेश्चन है कि आप, अभी मैंने बीच में अभी वीडियो देखा तो एक कोई बड़े फेमस साधु जी हैं जो इंग्लिश में भी बोलते हैं, he speaks in English and he saying कि मैं उसे नेशनल नोबल अवार्ड दे दूंगा जो औरत बच्चा पैदा नहीं करेगी। What is this nonsense? आप क्या बोल रहे हैं, आप क्या विचारधारा प्रचार कर रहे हैं? ये शास्त्री की नहीं है वो। तो उनको पूछा किसी ने कि आप गीता, तो बोले नहीं मैं गीता नहीं पढ़ता। तो फिर आप पढ़ते नहीं तो क्यों बोलते हैं? Just because you speak in English and you speak what the people want. कई बार लोग लोगों के हिसाब से बोलते हैं, लोगों के हिसाब से नहीं बोलना चाहिए। आपको ये समझना चाहिए क्रिएटर का क्रिएशन है, आपका क्रिएशन नहीं है। मैं उसे नोबल अवार्ड दे दूंगा जो बच्चा पैदा नहीं करेगा, मतलब आप निसंतान करना चाहते हैं क्या सबको? ये कौन सा नोबल अवार्ड दे रहे हैं आप? हाँ, इंग्लिश में माइल्ड माइल्ड आप हंस के you want to show that you are very educated. I am really sorry, वो सुन के बहुत बुरा लगा मुझे, इसलिए मैंने यहाँ ओपनली कमेंट कर रहा हूँ। मैं डरता नहीं, एक्चुअली मेरे को कोई डिबेट कोई बुलाए तो अच्छा रहेगा, <laughs> यानी इसको डिबेट के लिए बुलाता नहीं क्योंकि ऐसे डर जाते हैं लोग। तो ये ये सवाल है कि दो बच्चा नहीं, कम से कम तीन से चार बच्चे होने चाहिए, है ना। सरकार तो अपना नियम इसलिए बनाती है क्योंकि सरकार आपको कंट्रोल करना चाहती है। लेकिन मैंने देखा हूँ वो माताओं को जिनको चार हैं, पांच बच्चे हैं, they are very peaceful, very peaceful. भले ही थोड़ा पाँच छः साल स्ट्रगल रहता है, दस साल तक स्ट्रगल रहता है, लेकिन वो बच्चों को भी अच्छा कल्चर मिलता है। और भाइयों के साथ जब वो ग्रो होते हैं तो उनका मॉरल वैल्यू और जो मेंटल लेवल है बहुत हाई रहता है। ठीक है, मैंने देखा है। आप देखिए कभी भी किसी आ, आ, कोई भोसले खानदान होगा, पाटिल होगा, हाँ कोई यादव होगा, हाँ कोई ऐसा खानदान ही होता है, उसको हाथ लगाने से लोग डरते हैं। क्यों? उसको मालूम है अकेला नहीं, इसके चार भाई हैं, अब पीछे पूरा खानदान का भाइयों का टोली है। हाँ, हॉस्टल्स में होता था ना, हॉस्टल्स में कभी कभी लड़ाई होता था तो लोग बोलते थे अरे भैया ये उधर का है, ये पूरा गैंग लेके आ जाएगा, ऐसा है। तो मेंटल अभी आजकल क्या है, वो अमेरिका में कल्चर है वो वन किड टू किड, उसी में उनको परेशानी होता है। और वो वन टू किड हर एक को बुली करते हैं, उसको मेंटल टॉर्चर करते हैं, ऐसी वो आधा पागल होके वो एक गुलाम बन जाता है। तो ये हमारा वैदिक कल्चर नहीं है। We are warriors, we are educated, you have ten kids, give everybody vidya, let all the living souls come to this planet and make a system to deliver them. वर्णाश्रम उसके लिए था, ठीक है। एनीवेज मेरे को उस बात का थोड़ा गुस्सा आया था इसलिए मैंने बोल दिया, पर anyways let is coming back to our topic. Chitraketu को हजार रानियाँ थी लेकिन एक भी बच्चा नहीं था। तो उनको क्या किया गया, जो अंगिरा मुनि थे, उनके पास गए। ऐसा होता है गृहस्थ लोग फिर जनरली साधु के पास, उनको मालूम होता है साधु के पास कुछ तो होगा, कोई जड़ी बूटी कुछ तो कुछ तो वो बोलेगा, इस मंदिर में नारियल चढ़ा दीजिए, शिव जी का ये कर दीजिए, ये श्रावणी सोमवार कर दीजिए, या फिर भगवान को ऐसा 108 मंत्र बोलिए, ऐसा कुछ तो रास्ता बता देगा जिससे मुझे हो जाएगा। और प्रायः बहुत बार तो ऐसा होता है कुछ साधुओं को कुछ मालूम ही नहीं होता है, लेकिन कुछ बोल देते उससे हो भी जाता है, <laughs> तो लोगों को ऐसा फेथ हो जाता है। तो एनीवेज, साधुओं को शास्त्रिक प्रमाण से वो देना चाहिए। कई बार होते हैं कुछ साधु ऐसी बुढ़ापा निकालने के लिए चंदन, लेकिन कभी कभी उनका वाणी भी फलीभूत हो जाता है। तो अंगिरा मुनि ने उनको प्रॉपर, अंगिरा मुनि बहुत बड़े साधु थे, अंगिरा मुनि जो थे उन्होंने उनको एक खीर दिया, बोले ये आप किसी एक पत्नी को खिलाइए उसे बेटा हो जाएगा, लेकिन आपको इस बेटे का नाम हर्ष शोक रखना होगा। बोले क्यों? इसलिए क्योंकि वो आपको हर्ष भी देगा, आनंद भी देगा और शोक भी देगा। तो चित्रकेतु सोचे इतना राजा हूँ, वो दुख थोड़ा दे ही देगा, क्या कर लेगा, बहुत ज़्यादा तो मेरा प्रॉपर्टी थोड़ा उम्र से पहले छीन लेगा, चलेगा। लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि साधु जो है उनका अलग ही आशीर्वाद रहता है। तो जब चित्रकेतु ने एक रानी को खीर खिलाया, उनको पुत्र प्राप्त हुआ, तो उस पुत्र को देखने के लिए बहुत लोग मतलब आए, बहुत बड़ा फेस्टिवल हुआ। और राजा का तो आप जानते हैं शहनाई बज रहा है, पूरा केले के पत्ते से, नारे आम के पत्ते से पूरा शहर सजा हुआ है, पताके लगे हुए हैं, सबको राजा दान दे रहा है, ब्राह्मणों को दान दे रहा है, सब हो रहा है। अब प्रॉब्लम क्या है कि आपने एक को खुश किया, 999 रानियां जो थी, महिलाओं को क्या है द्वेष थोड़ा एक्स्ट्रा रहता है, एनवी, उनको कोई दूसरा अच्छा साड़ी पहन ले तो अंदर से जलता है ऐसा <laughs> उनको दुख होता है, किसी और के दरवाजे पे कार वार लग जाए तो उनको अंदर से ऐसा जलता है, मेरा पति बाइक पे है, उनका रहता है थोड़ा सा। तो यहाँ 999 रानियों को चित्रकेतु ने देखना दुर्लक्ष्य कर दिया, इसी रानी के ऊपर ध्यान देता था। तो इन रानियों ने क्या किया, बच्चे को दूध में विष डाल के स्वाहा सुला दिया। तो ये तभी भी चलता था, ये नहीं कि अभी चल रहा है, ये हमेशा चलते रहता है। एनवी, राग, क्रोध, काम, ये सब अनादिकाल से जब तक जीव इस संसार में है वो ये संसार उसी के लिए बना हुआ है। तो उन्होंने देखा, वो सब किया। तो चित्रकेतु जो थे उनको पता चला कि बेटा जो है आपका गुजर गया है और कुछ पता नहीं कैसे हुआ, क्योंकि रानियों को कोई चेकिंग नहीं होता था। अब इतना रोने लगा चित्रकेतु, एक बच्चे की तरह रोने लगा, जितना वो पहले नहीं रोता था कि हाँ मेरे मुझे पुत्र नहीं है, पुत्र होने के बाद जो एक दुख होता है वो इतना दुख हुआ। अभी भी एक मेरा फ्रेंड है, स्टूडेंट है, तो पूना में उसके फादर गुजर गए। तो गुजर गए तो डॉक्टर ने चेक किया, बोलते नहीं आपके फादर को कोरोना पॉजिटिव, हम बॉडी आपको नहीं दे सकते। वो इतना रो रहा था, लास्ट में मुझे फ़ोन किया। तो एनीवेज मैंने उसको बताया कि आप किस विधि से अपने पिता का दसवां वगैरह कर सकते हैं, हाउ यू कैन परफॉर्म, पिताजी को आप अग्नि नहीं भी दे पाए तो कैसे कर सकते हो, मैंने बताया फिर उसको। लेकिन व्यक्ति जो है वो बहुत तिल मिला जाता है, दुखी हो जाता है, किसी का पुत्र चले जाए या पुत्री चली जाए, बड़ा दुख होता है। तो चित्रकेतु का सोचो तो राजा था, इतना करने के बाद उसे दुख हुआ।
उतने में वहाँ से नारद मुनि और अंगिरा मुनि आए। तो ये बोले क्या हुआ है? तब नारद मुनि ने बोला कि अरे तुम सोच रहे हो, ये हमने तुम्हें सिखाने के लिए बताया कि तुम राजा हो, तुम्हें आत्मज्ञान है कैसे नहीं। तो उन्होंने क्या किया, नारद मुनि ने उस बच्चे को जीवित कर दिया। वैसे कल ही मैंने मेरे एक आईडी से शेयर किया था वीडियो कि कैसे आयुर्वेद में उन्होंने मरे हुए मछली को आयुर्वेदिक मेथड से, जो शास्त्रों में बताया, उन्होंने जिंदा कर दिया था। ठीक है, वो मृत संजीवनी विद्या भी है, लेकिन कोई सीख के फ़ायदा नहीं, इस, इस युग में थोड़ा ही जीना है, ज़्यादा जी के फ़ायदा नहीं है, है ना। लोन्स और टैक्सेस भरने से अच्छा है जल्दी थोड़ा जीवन जियो, भक्तिमय जियो, भगवान को याद करो, कृष्ण का नाम लेते हुए निकल जाओ, ज़्यादा संजीवनी बूटी के चक्कर में मत रहो। तो उन्होंने जो है उसे जीवित कर दिया नारद मुनि ने। और जब वो जीवित हो गया तो वो चित्रकेतु खुश हो गया, बोले मेरे बेटे, माय डियर सन। अब आ गया application of knowledge of soul. जैसे मैंने आपका कर्मा का प्रैक्टिकल एप्लीकेशन बताया, अब नॉलेज का, ये सोल का नॉलेज का प्रैक्टिकल एप्लीकेशन देखिए। ये जो बच्चा है वो बोलता है पिताजी को, मतलब चित्रकेतु, राजा चित्रकेतु को, कौन पिताजी, किस जन्म के पिताजी? मैं अनेक जन्म अलग अलग माता पिता के गर्भ से जन्म लेता हूँ, आप किस जन्म के माता पिता हैं? तो चित्रकेतु बोलता है अरे ये तो ये मेरा बाप है कि मैं इसका बाप हूँ, ये तो मुझे ज्ञान दे रहा है। अब वो एकदम वो हो गया कि अरे यार ये बात तो सही है, ये तो आत्मा है, ये तो अपने प्रवाह में है, मैं तो फालतू में मोहित होते या ऐसा रो रहा था। फिर वो चित्रकेतु का बच्चा इतना ज्ञान दे देता है, अंत में वो बोलता है, चित्रकेतु वो बच्चा बोलता है कि जैसे पत्ते आते हैं नदी में, दो दो स्ट्रीम्स अगर बह के आते हैं तो दो पत्ते आते हैं, एक दूसरे के लिए थोड़ी देर के लिए मिलते हैं, फिर वो आगे आगे अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। वैसे बोले हम लोग एक दूसरे को मिलते हैं और उसमें अगर हम अपना उद्धार कर सकते हैं तो फ़ायदा है। जैसे अभी हम लोग फेसबुक पे अभी बात कर रहे हैं तो आप में से कई लोग हैं जो मुझे मिले नहीं हैं, हैं, कई लोग हैं जो मुझे जानते तक नहीं है, या ऐसे आपको किसी ने शेयर कर दिया, अभी टाइम पास करना है तो देख रहे हैं। कुछ लोग जेन्युइनली मुझसे संपर्क में है तो आप लोग भी देख रहे हैं। लेकिन अब हम, मैं भी आपको ऑनलाइन ही जान रहा हूँ ना, मैं आपको मिला हूँ ना कुछ, लेकिन कहीं ना कहीं मैं जो दे रहा हूँ उसको फ़ायदा हो रहा है, आप लोग जो कुछ शेयर कर रहे हैं तो उससे मेरा फ़ायदा हो रहा है। तो हम लोग मिले हैं, फिर बाद में अलग अलग बिछड़ जाएंगे। तो ये सत्य है, यही इस बहने वाली प्रकृति का सत्य है। जब हिरण्यकशिपु के भाई हिरण्याक्ष का मृत्यु हो गया, जो भगवान वराहदेव ने मारा था उनको, मारने के बाद उनकी जो पत्नियां थी हिरण्याक्ष की, वो रोने लगी, चूड़ियां पटक पटक के, आ हमारा पति, रोने धोने लगी। तो हिरण्यकशिपु ने लेक्चर दिया है। आपको आश्चर्य होगा कि आत्मा का ज्ञान इतना पावरफुल था हिरण्यकशिपु को। हिरण्यकशिपु यानी जिनको भगवान नरसिंहदेव ने मारा, जिनका चर्चा हम कल करेंगे, हिरण्यकशिपु की लीला और नरसिंहदेव की लीला की चर्चा हम कल करेंगे हमारे लेक्चर में। पूरा लीला 45 मिनट में स्नैप सिनॉप्सिस में मैं प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगा।
तो हिरण्यकशिपु लेक्चर दे रहा है। हाँ, राघव पांडे कई जन्म में मैं तेरा बाप था ऐसा भी बोलता है। <laughs> राघव पांडे जी लगता है वो कैंटो खोल के बैठ गया। हाँ, <laughs> ये बात सही है। ये एक्चुअली वो नहीं बोलते हैं, वो बोलते हैं कि ये भरत महाराज, जड़ भरत जो होते हैं वो र-, राजा रहुगण को बोलते हैं कि इस जन्म में तुम मेरे राजा थे, क्या गारंटी कि मैं पिछले जन्म में तुम्हारा राजा नहीं था, क्योंकि भरत महाराज थे। एनीवेज, तो यहाँ पे जो वो बच्चा जब पूरा ज्ञान देता है और पूरा ज्ञान देने के बाद चित्रकेतु महाराज को पता चलता है कि देखो अरे ये क्या है, ये बच्चा, हाँ हिरण्यकशिपु बता रहा, वो बोल रहे हिरण्यकशिपु बताते हो रानियों को कि जैसे दो पत्ते होते हैं, जो दो पत्ते होते हैं, इन दो पत्तों में कीड़ा एक पत्ते से दूसरे पत्ते पे ट्रांसफर हो जाता है और वो अलग अगले अलग पत्ते, पत्ता कीड़ा वही रहता है, पत्ता बदल जाता है। वैसे हम वही हैं, हमारा शरीर बदल जाता है। गीता के दूसरे अध्याय के ग्यारहवें श्लोक में या बारहवें श्लोक में भगवान कहते हैं, न त्वेवाहं जातु नासं न त्वं नेमे जनाधिपा न चैव न भविष्यामः सर्वे वयं मतः परम। वो कह रहे हैं कि अर्जुन, ऐसा कोई समय नहीं था, न त्वेवाहं जातु नासं न त्वं नेमे जनाधिपा, ऐसा कोई समय नहीं था जब तू नहीं था, मैं नहीं था, ये राजा नहीं थे, ये आज पहले भी थे, आज भी हैं, कल भी रहेंगे, हम ए, हम कुछ मिक्स होके गायब नहीं होने वाले हैं। बात समझ रहे हैं? हम लोग हमेशा रहते हैं। कई लोग बोलते हैं कि हमें ब्रह्म में लीन होना है, तो ब्रह्म में लीन आपकी चेतना को होना है, आप लीन नहीं हो सकते क्योंकि आप एक इंडिविजुअल हैं, आप एक व्यक्ति हैं और व्यक्ति विशेष कभी लीन नहीं हो सकता, है ना। इसलिए कहते हैं कि जो ब्रह्म में लीन भी हो जाता है तो अंत में नीचे आके फिर सामाजिक कार्यों में लग जाता है। ठीक है, जैसे अभी मोदी जी कुछ दिन योगी की तरह घूम रहे थे पहाड़ों में, हिमालयों में साधुओं के साथ, तो उनको साधुओं ने कहा कि भैया तुम जाओ नीचे और कुछ अच्छा काम करो। तो उन्होंने जो अभी उनको जो समझ में आया, जो उनको अच्छा लगा वो कर रहे हैं और देश बहुत तरक्की भी कर रहा है। कई कई समस्याएँ भी हैं, कोई भी काम करो तो द्वंद्व होता ही है, तो ठीक है, उन्होंने जो किया है उसके ऊपर नेक्स्ट लीडर आके लीगेसी बनाएगा, इसी को लीगेसी कहते हैं। मोदी जी का नाम लेते किसी ने हाथ का पंच दिखा दिया, भैया मैं अठारह सौ लोग वोट नहीं करता। <laughs> ठीक है, क्योंकि हम डेमोक्रेसी को नहीं मानते, हम मोनार्की को मानते हैं। भगवान कहते हैं अमोंग रूलर्स I monarch. लेकिन ठीक है, अभी, हम्म, कोई भी मित प्रसन्न पूछ रहे हैं पैरेलल यूनिवर्स को जो आप कल बता, बताया था। एनीवेज पैरेलल यूनिवर्स अभी हम नहीं बताएँगे, हम काल, मैंने आपको बताया काल का जब चैप्टर आएगा, जो मैं पूरा कोरोना का अपडेट देने के बाद जब मैं आपको gurukul का टूर कराऊँ, उस वक्त काल चैप्टर में मैं आपको यूनिवर्स और पैरेलल यूनिवर्सेस के बारे में बताऊंगा। एक ही समय कैसे बहुत सारे विश्व एक ही जगह होते हैं, दिखते नहीं और उनको समझना होता है। ठीक है, तो ये जो आत्मा है ये, हम्म, यहाँ पे, आ, सिर्फ प्रवास करता है, वो इंडिविजुअल है, वो हमेशा इंडिविजुअल रहेगा।
वो कभी भी आपकी विकसित होती है चेतना, विकास। ये जो, ये जो आप तथाकथित स्वच्छता अभियान कर रहे हैं या तथाकथित आप पेड़ पौधे लगा रहे हैं या तथाकथित ग्रीन रिवॉल्यूशन ला रहे हैं, क्लाइमेट चेंज के नाम पे लॉकडाउन कर रखा होगा, क्या गारंटी, आपका कोई भरोसा नहीं। तो जो आपने इतने सारे काम किए हैं, लेकिन प्रकृति तो अपना रूप बदलते रहेगी, तो विकास इसका करके भी क्या फ़ायदा नहीं है, तो वो थोड़ी देर के लिए रहेगा फिर चला जाएगा। विकास करना है हमारे चेतने का। अगर हमने हमारा कॉन्शियसनेस डेवलप नहीं किया, हमने अच्छे इच्छाओं का अपने जीवन में परिवर्तन नहीं किया कि हम बुरे से अच्छे बने, तो क्या होगा, हमें अगले जन्म में उसी स्थिति में जन्म मिलेगा जब जो हम अभी हैं। आप बात समझ रहे हैं? अगर मैं समझो लेटर से मैं सिंफुल आदमी हूँ, पापी आदमी हूँ, और मैं मेरे पापी टेंडेंसीज को चेंज करने का कोई प्रयास नहीं कर रहा हूँ, तो मुझे अगला जन्म भी पापी का ही मिलेगा या ऐसे ही उसी योनि में मिलेगा जहाँ वही मिल, वही कार्य होगा मेरे हाथ से। लेकिन अगर मैं अपनी इस जन्म की इच्छा से, भले मैं पिछले जन्म से मतलब मेरे प्रारब्ध से पापी बन गया, लेकिन मैंने इस जन्म में सुधारने का अपने आप को कोशिश कर लिया, तो जो प्रकृति है वो देख के मुझे आगे डालेगी। वो आपका कॉन्शियसनेस इवॉल्व होगा तो आपको अलग अलग स्थान से इवॉल्व करते करते अंत में आप भगवान के धाम पहुंच जाएंगे। यद गत्वा न निवर्तन्ते तद धाम परमं मम। जो एक बार मेरे पास आ जाता है अर्जुन, वो वापस नीचे नहीं जाता। और भगवान हमसे इंडिविजुअली प्रेम करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। मैंने परमात्मा के लेक्चर भी आपसे बताया, अगर वो प्रेम नहीं करते तो आपके साथ क्यों होते? माँ के दस बच्चे होते लेकिन सब पे प्रेम करती है, समझ रहे हैं? तो ये ये बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट मैटर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट मैटर है कि हम जब तक इस विद्या को नहीं बांटेंगे और इस स्तर पे नहीं जिएंगे तब तक हमें फ़ायदा नहीं होगा। तो एक मैंने आपको पॉइंट बताया इंडिविजुअलिटी का। फिर हमको समझना होगा कि एक एक भजन है, वो भजन में गाते हैं, भजहु रे मना श्री नंद नंदन अभय चरण रविंद रे, दुर्लभ मानव जन्म सत्संगे तरहुए भव सिंधुरे। हाँ, वो कहते हैं दुर्लभ मानव जन्म सत्संगे, जो मनुष्य जन्म है ये दुर्लभ है और उसमें आपको सत्संग मिलना और भी दुर्लभ है। हाँ, तरहुए भव सिंधुरे, आप अपनी चेतना को केवल उद्धार करने का कोशिश करिए, और अगर उद्धार नहीं करिएगा तो फिर आप जो है फंसे रहिएगा। आकृति पुट्टो कह रही है प्रभु जी टेम्पल का दर्शन करवा दीजिए ना। तो ऐसे है, टेम्पल का दर्शन मैं नौ तारीख को करवाऊंगा, अगर वैसे करना है तो बाद में मुझे फ़ोन कर देना, लाइव आपको <laughs> व्हाट्सएप कॉलिंग से दिखा दूंगा। तो ये जो हमारा सोल है ये पुनर्जन्म लेता है। कई बार लोग पुनर्जन्म को नहीं मानते, लेकिन पुनर्जन्म का नहीं होने का बात ही नहीं आता है। कई बार स्पेशली इस्लामिक कल्चर में या अब्राहमिक कल्चर जो है, जहाँ पे इस्लाम, क्रिश्चियनिटी, जूइश, ये लोग मानते हैं कि एक बार गाड़ दिया तो जनरली इस्लाम में भी वो अंडरस्टैंडिंग है कि आप एक बार आपको गाड़ दिया तो अंत में प्रॉफिट आएंगे, आपको उठा के लेके जाएंगे और फिर आपको अल्लाह जो है वो गुड और बैड के बीच में डिफरेंस करके आपको जो भी है सेवेंटी टू वर्जिन गर्ल्स देंगे, वो जो भी है, तो वो ऐसा है। लेकिन वैसा नहीं होता, क्योंकि आज जो आदमी बम से फट गया, जो जिसका कोई गाड़ने का जगह ही नहीं मिला, तो उसका क्या होगा। तो ये जो नॉलेज है ये वैदिक कल्चर में नहीं आता। वैदिक कल्चर इसमें डिफर करता है। वैदिक कल्चर का मानना है जो आत्मा का प्रवास है, शरीर जो है वो इस प्रकृति का है, वो यहीं गिर जाएगा, वो यहाँ रह जाएगा। फिर उसको सम्मानपूर्वक आप अग्नि दे सकते हैं, सम्मानपूर्वक समाधि दे सकते हैं। पाँच साल से छोटा बच्चा है तो उसको ज़मीन में गाड़ सकते हैं। कोई प्रेग्नेंट स्त्री है या विष काटा हुआ व्यक्ति है तो उसको बांध के लकड़ी में नदी में छोड़ सकते हैं। तो ये सब ये सब जस्ट वेज हैं to dispose the dead body, ठीक है। उसमें जितना रिस्पेक्टफुली आप कर सकते हो करिए। और ये जो हमारा आत्मा है ये अपने प्रवास में निकल जाता है, तो ये जो वहीं आत्मा क्यों फंसा रहेगा। अब जिसका जो ह्यूमन बॉम्ब बन के फट गया तो उसके इतने चिथड़े हो गए हाँ, कि वो अब कहाँ मतलब वो गया, फिर वो पता नहीं चलेगा आपको। वो हाथ से वो उठाएंगे, लेग से उठाएंगे। तो कई बार मुस्लिम स्कॉलर इसमें चुप बैठ जाते हैं मेरे सामने, लेकिन ठीक है, वो एक डिबेटेबल पॉइंट है। बहुत पहले मैं गया था 2008 में एक बार जाकिर नाइक से मैं डिबेट करने गया था, वहाँ ट्वेंटी थाउजेंड मुस्लिम्स थे, मैं अकेला गया था। लेकिन नहीं वो मेरा रिकॉर्डिंग चलाते नहीं <laughs> क्योंकि ओपन चैलेंज करके मैंने डिबेट में उनको डिफीट कर दिया था। तो ये सब होता है, वैदिक नॉलेज, वैदिक नॉलेज होता है, बाप बाप होता है। नॉलेज नॉलेज में वैदिक नॉलेज जैसा नॉलेज कहीं नहीं है। हर शास्त्र है हमारे पास, ज्योतिष शास्त्र है, वास्तुशास्त्र है, फिलोसफी है हमारे पास, क्या नहीं है, हर नॉलेज का परफेक्शन है वैदिक नॉलेज में। अगाध है, अगाध, अगाध यानी जिसका आप अंत नहीं ढूंढ सकते ऐसा। और डिक्टेटरशिप नहीं है। जनरली बाकी स्क्रिप्चर्स जो हैं, इनफैक्ट बाइबल भी जो है वो चालीस साल बाद लिखा गया, जो उनके डिसाइपल्स ने नोट डाउन किया, उसको उन्होंने सेइंग्स के रूप में हर एक का अपना अपना बना दिया। तो बाइबल एक कलेक्शन टाइप है। जैसे आप मेरे को सुन रहे हैं, अभी इतने लोग लाइव हैं, तो आप लोग लिखेंगे प्रभु जी ने क्या बोला, तो सबका करेक्ट करके एक सिर्फ टीचिंग होता है। It is not directly the word of God, it is एक टीचिंग। और कुरान भी जो है उसमें ऑर्डर्स ज़्यादा हैं, गॉड के नाम पे ऑर्डर्स ज़्यादा हैं, गॉड के बारे में कम है। और हमारा जो पुनर्जीवन है ये सब बहुत कम है। तो कई बार जनरली लोग लोग इस बारे में चर्चा नहीं करते, क्योंकि जनरली किसी ने कुरान या बाइबल ये सब पढ़ा नहीं रहता है, उन्होंने गीता ही पढ़ा नहीं रहता है बेसिकली, तो गीता ही नहीं जानते वो बाइबल और कुरान क्या बोलेंगे, वैसा वाला बात है। बट जनरली वैदिक नॉलेज बहुत डीप है, लेकिन क्योंकि बाइबल और कुरान जो है ये भगवान के बारे में बोलते हैं, तो वो रिस्पेक्टफुल स्क्रिप्चर माना जाता है। And yes, we have to accept that yes, God is ultimately the controller, the lover, you know, he is the most merciful, ये सब तो आपको मानना ही पड़ेगा। लेकिन जब टोटलिटी में बात आती है सभी नॉलेज की, तो वेद वेद जो है ये पूर्णतया पूर्ण माना जाता है। तो यहाँ पे जो पुनर्जन्म की बात आती है तो लाइफ, नेक्स्ट लाइफ जो है हमारा, जैसे मैंने आपको लाइफ आफ्टर डेथ भी बताया कि कैसे नेक्स्ट लाइफ आता है। आज अच्छा है मेरे दोस्त लोग भी, भी आ रहे हैं, चंद्रशेखर पुएड़ मेरा क्लासमेट था, ये भी आ रहा है, बहुत अच्छे लोग हैं। <laughs> अच्छा लग रहा है, लगता है मेरा ऑडियंस बढ़ रहा है अभी। तो आ, आ, ये जो नेक्स्ट लाइफ है हमारा, ये हमने कैसे डिसाइड किया है, मैंने आपको लाइफ आफ्टर डेथ वाले में मैंने वो, अब जिन्होंने आपने नहीं सुना है, आप मेरे इस आ, दोनों आईडीज़ में आप सर्च कर सकते हैं, मेरे लाइव टॉक्स में वो आ चुका है, तो आप वो देख सकते हैं और वो सेव्ड भी है। तो लाइफ जो है वो स्पिरिट जो है वो मरता नहीं। प्रॉब्लम है कि शरीर अपना ऑपरेशन छोड़ देता है, तो एक्टिविटी जो है उसका टाइम खत्म होता है। मैं काल चैप्टर में बताऊंगा कि कब वो छोड़ देता है। तो काल छोड़ देता है और ये गिर जाता है। तो ये जब आपको नेक्स्ट बॉडी में, नेक्स्ट योनि में कैसे प्रवेश करा, तो मैंने उस चैप्टर में बताया, तो निकल जाता है। एक बार एक स्टोरी आती है पद्म पुराण में, आप लोग सोचते होंगे अरे भगवान ऊपर में करते क्या है आखिर, वो तो बैठे रहते यार। तो भगवान जो है, भगवान आपकी चर्चा करते रहते हैं वहाँ पे। एक बार पार्वती जी शिव जी से पूछती हैं, और पार्वती शिव में देखिए पति पत्नी में संवाद अगर भगवान का हो ना तो जोड़ा टिका रहेगा, और संवाद अगर दुनियादारी का हो तो लड़ाई होते रहेगा। तो अभी क्वारंटाइन में अगर लड़ाई हो रहा है तो ऐसे करिए, family which prays together stays together. चुपचाप है ना। कल ही मैंने एक माता जी से बात किया तो कह रही प्रभु जी सुबह मैं आपका लाइव देखती हूँ, फिर दोपहर में और एक प्रभु जी का लाइव आता है, फिर मैं रामायण देखती हूँ, फिर मैं चैतन्य चरितामृत पढ़ती हूँ, मेरे को समय ही नहीं, मेरे को ऐसा लग रहा है जैसे मैं सागर में डूब चुकी हूँ <laughs> भगवत सागर में। हाँ? और वो हस्बैंड वाइफ दोनों अपना प्रसाद खाते हैं और यू नो दिन भर सुनते रहते हैं, देखते रहते हैं। अभी तो डीडी चैनल भी बहुत कुछ स्पिरिचुअल चीज़ दिखा रहे हैं, तो इसे पता चलता है कि स्पिरिचुअल ताकत स्पिरिचुअल ताकत है, मटीरियल ताकत में अब टिकटॉक वाले भी थक गए हैं अपना आड़ा टेढ़ा चेहरा दिखा दिखा के। ठीक है, अब स्पिरिचुअल वैल्यूज़ को लेना बहुत ज़रूरी है। तो जो पार्वती जी हैं वो पूछती हैं, ये पद्म पुराण में है और गीता महात्म्य में है, पहले अध्याय के महात्म्य में आता है। तो पार्वती जी पूछती हैं, प्रभु ये जो गीता है, इसके बारे भगवत गीता है, इसको इतना क्यों वैल्यू देते हैं जो भगवान कृष्ण ने धरती पे जाके कहा? तो शिव जी कहते हैं सुनो, देखिए फिर शिव जी कथा सुनाते हैं, वो सुनाते हैं कि एक बार यही सवाल लक्ष्मी जी ने विष्णु से पूछा। अब मतलब देखिए ये भी कितने स्मार्ट है, अब ये लेके अपने अथॉरिटी को लेके अपने अथॉरिटी से बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि लक्ष्मी जी ने भी, जैसे तुम हो ना पार्वती, वैसे लक्ष्मी जी भी हैं, तो वो नारायण से यही बात पूछ रहे हैं। तो वो जब उन्होंने पूछा, लक्ष्मी जी ने भी पूछा, प्रभु आप अभी क्या चिंतन कर रहे हैं?
हाँ, तो अगर आपका पति जो है वो भगवान के चिंतन में या गुरु के चिंतन में है, सेवा के चिंतन में है, तो आप उसके आराम से सेवा कर सकते हैं। लेकिन वो हमेशा किसी और स्त्री के चिंतन में या पैसे के चिंतन में है तो लड़ाई झगड़ा होना है। इसलिए पुरुषों के लिए बहुत बड़ा, अ, सीख है कि आपका कर्तव्य है कि घर संभाल के अपनी चिंतन चेतना को भगवान की सेवा में लगाना और अपने जीवन को आध्यात्मिक बनाना, नहीं तो collapse, you will collapse, you and your family will collapse. हाँ, तो विवेक कुलकर्णी का स्वागत है, संतोष साहू आपका भी स्वागत है। तो फिर पा-, विश-, जब लक्ष्मी जी ने पूछा प्रभु आप अभी किसका चिंतन करें, उसका कथा मुझे बताइए। जगदीश सबकाली जी करें, प्रभु जी क्या किसी की मृत्यु हो जाने के बाद उसका अंतिम संस्कार 24 घंटे में कर देना चाहिए? क्योंकि मेरे कहीं लेक्चर में सुना था कि अगर किसी का अंतिम संस्कार 24, अ, घंटे में, अ, नहीं हुआ तो उसे व्यक्ति की आत्मा को काफ़ी कष्ट होता है। तो क्या आप इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं? देखो एक्चुअली वो अभी का टॉपिक है नहीं, मैं मेरे पास टाइम भी कम है, लेकिन फिर भी मैं इनको आंसर करके हम हमारे स्टोरी में जाएंगे। और आज शायद आपको मेरे साथ 2-3 मिनट एक्स्ट्रा रहना पड़ेगा। अगर ओके है तो थंब वम डाल दीजिए, और नहीं भी डालेंगे तो मैं 3 मिनट एक्स्ट्रा लेने वाला हूँ। तो आपका जो क्वेश्चन है, देखिए डेड बॉडी को एट, 8 घंटे बाद, अ, उनको फायर दे देना चाहिए। लेकिन आजकल क्या हो गया है, वो प-, गवर्नमेंट पॉलिसीज़ बहुत हैं कि बॉडी उसके फै-, रिलेटिव्स को मिलेगा, इसको नहीं मिलेगा, उसको मिलेगा, ऐसा बहुत कुछ हो जाता है। तो कई बार, अ, practical application point of view से अगर आप, आप बेस्ट जब जो ही आपको बॉडी मिलता है तो उसके बेस्ट टाइम में उसको अग्नि दे दीजिए। कष्ट तो होगा, आप कलयुग में जन्म लिया है तो ये सब कष्ट तो जीव को भोगना ही है। तो जब जीव को ये कष्ट भोगना ही है तो अब आप उसको क्या कर सकते हैं? कष्ट तो होता है क्योंकि 13 दिन जो है वो आसपास भटकते ही रहता है, वो देखते ही रहता है। तो बॉडी जब तक देखता है घुसने का कोशिश करता है, बॉडी में जा नहीं सकता, तो कष्ट तो होता है। एनीवेज, वो हमारा उस दिन का टॉपिक था, उस दिन पूछा तो मैंने बोल दिया था एक्सप्लेन। और तो अभी सुनिए, क्योंकि अभी विष्णु और लक्ष्मी की बात हो रही है तो, तो हमारा भी रुचि बढ़ गया है। हाँ, बहुत अच्छा। आनंद गुरु जी अंगूठा दिखा रहे हैं, आप लोग भी साथ में हैं, वेरी गुड। <laughs> तो, आ, इन्होंने क्या किया, माँ लक्ष्मी ने पूछा प्रभु आप किसका चिंतन कर रहे हैं? तो बोले मैं उस भक्त का चिंतन कर रहा हूं जो अभी अभी वैकुंठ पहुंचा है। बोले अच्छा कौन है ये भक्त जो अभी पहुंचा है? तो बोले ये जो भक्त अभी हमारे वैकुंठ पहुंचा है इसका जीवन एकदम ही अजीब है। बोले क्यों, कैसे भक्त बन गया आपका? तो वो बोले कि ये ऐसे भक्त बन गया कि ये चला गया था, ये था ब्राह्मण कुल से। तो ब्राह्मण कुल के बच्चों का कर्तव्य होता है यजन याजन पठन पाठन, पढ़िए, ज्ञान बांटिए और सादा जीवन जिए और सबको गा-, आध्यात्मिक जीवन में उन्नति करवाइए। तो जब ब्राह्मण पैसा ऐंठने लगेगा वैश्य की तरह, तो फिर बाकी क्षत्रिय वैश्य और जो वर्किंग क्लास है ये आपको तो तकलीफ देने ही वाले हैं। तो वो अभी हो ही रहा है, ठीक है। इसलिए हमको प्योर ब्राह्मण क्रिएट करने के लिए हमने ये gurukul खोला है। हाँ, pure intellectual people, pure selfless people हम चाहते हैं बनाने के लिए। प्रभुपाद जी की यही इच्छा थी।
तो वो लड़का जो था ब्राह्मण कुल का था, लेकिन ब्राह्मण के गुण नहीं थे उसमें। तो वो था, वो साधुओं के आश्रम में चला गया, वहाँ पत्ता वत्ता इकट्ठा करता था, पत्ते होते हैं ना, और वो पत्ता चोरी करके लेके जाता था। तो ऐसे करते करते एक दिन क्या वो बोले उसे सांप काट लिया, सांप काट लिया तो उसका मृत्यु हो गया। तो मृत्यु हो गया तो उसे नरक लेके जाया गया, नरक लेके जाया गया तो उसका पूरा सुनवाई हुआ, सुनवाई हुआ तो उसे अगला जन्म जो है थोड़ा देर नरक में रख के उसको बैल का जन्म मिला। तो बैल का जन्म मिला, तो बैल का जन्म मिला तो उसका जो मालिक ऐसा मिला, अभी ध्यान रखिए ये विष्णु लक्ष्मी से बात कर रहे हैं और ये नरेशन स्वयं शिव जी पार्वती से कर रहे हैं और ये नरेशन सूत गोस्वामी अपने ऋषियों को बता रहे हैं और ये पूरा नरेशन व्यासदेव डिक्टेट कर रहे हैं, गणेश जी लिख रहे हैं। समझ गया? ये बहुत समझने वाली बात है, पर ठीक है, अच्छा लगता है कभी कभी कॉम्प्लिकेटेड, कॉम्प्लिकेटेड में कॉम्प्लिकेटेड इंटेलेक्चुअल लोगों को थोड़ा अच्छा लगता है। उन्होंने क्या किया, विष्णु जी बोल रहे हैं, वो कह रहे हैं कि आ, वो लड़का बैल बन गया, उसको ऐसा मालिक मिला कि थपाक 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 मार मार के उसे बहुत काम कर रहा है, फूस निकल रहा है, पानी नहीं पिला रहा है, बहुत मेहनत करवा रहा है। हाँ, जो सरकारी ऑफिसर होते हैं ना, जो लोग गरीबों का पैसा लूटते हैं, हाँ, कई लोग मुखिया लोग होते हैं, उनको गांव का सरकार से पैसा आता है, बीच में गायब कर देते हैं। स्वच्छता अभियान के अंदर हर स्कूल को पचास हज़ार मिलता है, वो पैसा गायब कर लेते हैं। या उनको बच्चों को पढ़ाने के लिए या राशन पानी खाना पीना के लिए अच्छा क्वालिटी के खिलाओ, इसके लिए पैसा मिलता है, लेकिन बीच वाले लोग रख लेते हैं। तो क्योंकि वो मेहनत नहीं करना चाहते, बिना मेहनत का पैसा रखना चाहते और दूसरों का कोटा रखना चाहते हैं, तो ये लोगों को अगले जन्म में बैल का बनने का मौका मिल जाता है। तो चिंता मत करिए, whatever you do in this world you are going to get it back. अब मार खाइए फिर मालिक का चपाक चपाक और करिए हल जोतिए <laughs> जितना दाना खाया है सब निकलेगा। एनीवेज, मेरे इस लगता नहीं कि साइट में कोई सरकारी ऑफिसर लोग हैं, पर ठीक है, होंगे भी तो उनको तो पहुंचा दीजिएगा कि आपका क्या भविष्य है। हाथ देखने का ज़रूरत नहीं है, आपका आगे इस जन्म के आगे का भविष्य भी बता सकते हैं। तो वो बैल जो था उसे बहुत मारा उस मालिक ने, और वो लास्ट में बैल जो है चक्कर आके गिर गया। उसके मुंह से जो है पूरा ऐसा फेस निकलता है ना, ऐसा फेस होकर गिर गया। जब गिर गया तो वो मालिक इतना बेरहम था, अपना माल किसी और बैल पे लगा के निकल के चला गया, ये बैल को छोड़ दिया। तो क्या होता है जनरली जो साधु लोग होते हैं या जन समा, समाज में कई अच्छे लोग होते हैं, बहुत अच्छे लोग होते हैं, सबको दया सबको आती है। देखो अभी भी कोरोना के टाइम में सब लोग एक दूसरे को मदद कर रहे हैं। मैंने आ, मैंने मैंने आ, देखा है कि हिंदू, मैंने देखा है कि हिंदू मुस्लिम एक दूसरे को मदद करते हैं। माफ़ करिए, कॉल आ गया था, वो कट कर दिया मैंने। जो हिंदू मुस्लिम है वो एक दूसरे को मदद करते हैं, जो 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 सब कर रहे हैं एक दूसरे को मदद, कोई इशू नहीं है। काला गोरा हो, इस स्टेट का हो, वो स्टेट का हो, हर सीएम एक दूसरे को कोऑपरेट कर रहे हैं, तो मदद तो सब करते हैं। तो वहाँ जो बैल गिर गया था, तो उस बैल को सब आशीर्वाद देने पहुंच गए। तो तभी क्या होता था, ये प्रथा है कि इसलिए साधुओं को बुलाया जाता है बारहवां तेरहवां दिन खाना खा लेने के लिए कि आप हमारे इस जो जो भी हमारे घर में निधन हुआ है उसको आप आशीर्वाद दीजिए। तो वो लोग कीर्तन कर सकते हैं या अलग अलग होता है, अलग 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 पंथ के अलग अलग तरीके होते हैं। तो वो बेस्ट होता है कि आप हरि का कीर्तन कर दीजिए जाने वाले के लिए, और बारहवां और पंद्रहवां अध्याय पढ़ सकते हैं, या और तीसरा अध्याय पढ़ दीजिएगा तो वो पितृ आपसे आके बात भी कर सकता है, ठीक है। ये उसका महिमा है, लेकिन उतना सबको जमता नहीं, उतना प्योरिटी होना चाहिए। तो वो सभी जो वहाँ उपस्थित थे उन्होंने क्या किया, सबने बोला कि अरे इस बैल को मेरा वो पुण्य लग जाए, ये पुण्य लग जाए, सबने आशीर्वाद दे दिया, बैल को मर ही रहा था। तो वहाँ से एक वेश्या जा रही थी, प्रोस्टिट्यूट, वो वहाँ से जा रही थी। वो बोली अरे मैं क्या दूँ बैल को, मैं तो खुद ही मतलब इतनी पापी हूँ। तो लेकिन उसने मन में कुछ ऐसा दान दे दिया, उसने भी बोला कि सब दे रहे तो मेरा भी देना एक हक बनता है, उसने मन में कुछ दे दिया और निकल गई। निकल गई तो बैल को फिर वापस नरक लेके जाया गया, उसका काउंटिंग हुआ। तो यमराज बोले अरे भैया इसको तो वैकुंठ भेजना पड़ेगा, अगला जन्म इसको अच्छे खानदान में दे दो जहाँ ये अच्छा पूजा पाठ कर पाए, और इसको वैकुंठ भेजना है अगले जन्म उसके बाद। तो ये भी सोच में गिर गया कि भैया मैं तो बहुत पापी आदमी था, ये अचानक से वैकुंठ का टिकट कहाँ से मिल गया, मुक्ति का टिकट, वो भी मुझ जैसे को। तो वो तो अपना जर्नी जानता था, तो वो बोला हाँ वो एक, तो इन्होंने पूछा यमराज जी को कि भैया ऐसे मैंने क्या किया महाराज जी, मेरे को आप इतना दया कर रहे हैं। तो बोलते हैं नहीं, वो जो प्रोस्टिट्यूट ने तुम्हें दिया है ना, वो इतना पावरफुल चीज़ दे दिया है कि अब तुम्हें तुम्हें अब मुक्ति के सिवाय, भगवान विष्णु की कृपा के सिवाय और कुछ नहीं मिल सकता। तो खुश हो गया, बोलते अच्छा ऐसा करिए, मुझे ना अब अगला जन्म आप दे ही रहे तो आसपास उस गांव में ही दे दीजिए, ताकि मैं उस वेश्या को अपना गुरु बना के उसको प्रणाम करके अपना ऋण चुका सकूं, मैं उसे कम से कम धन्यवाद तो कर सकूं और पूछ सकूं कि आपने क्या दिया, ताकि मैं बाकी लोगों को दे सकूं। तो वो बोले ठीक है, तथास्तु कर दिया, उसको जन्म मिल गया। जन्म हो गया तो बचपन से खोज रहा था कि यहाँ एक वेश्या, माँ बाप बोले कैसा लड़का है ये, बचपन से वेश्या को खोज रहा है, चरित्रहीन है। लेकिन वो नहीं जानते थे कि उसकी स्थिति क्या है। वो गए और खोजते खोजते बोला कि देखो यहाँ एक बैल मरा था, तो यहाँ लोग खड़े थे, तो एक वेश्या, तो उस गांव में बोले हाँ अरे बहुत साल पहले यहाँ एक बैल मरा था, तो गांव वालों को रहता है कुछ बूढ़े लोगों को याद रहता है, हाँ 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 मरा था, हम लोग ने भी आशीर्वाद दिया था। तो बोले हाँ वहाँ वो वेश्यालय वगैरह वहाँ है, वो एक गाँव के उस नदी के पार है। तो वो नदी के पार चले जाता है और पूछता है कि आप में से कौन थे जो वहाँ पे ऐसा किया। तो वो जो जिस वेश्या ने दिया था आशीर्वाद, वो बोली मैंने किया था। तो वो उसके चरणों में गिरता है, बोलते अरे मैं मैं तो पापी हूँ, तुम मेरे चरणों में क्यों गिर रहे हो? तो बोलते नहीं आप मेरे गुरु हैं, आप मेरे उद्धारक हैं, आप मुझे वैकुंठ भेज सकते हैं, इतना सामर्थ्य आप में है। तो बोली मैं? तो बोले हाँ। बोले बस इतना बताइए कि आपने वो जो बैल को क्या दिया, क्योंकि वो बैल मैं हूँ।
मैं यमराज के, मैं यमराज के कक्ष से यहाँ आया हूँ, तो बताइए आपने क्या दिया है, तो कृपया करके मुझे बताइए। तब वो बोलती है, देखो मैं तो पढ़ी लिखी नहीं हूँ, लेकिन मेरे, मैंने एक तोता खरीद के लाया, क्योंकि मैं यहाँ पे इतना पापी काम करती हूँ, तो मैं, मैं मन बहलाने के लिए इस तोते से बात करती हूँ। ये तोता जो है ये सुबह सुबह कुछ गाता है, वो जो गाता है वो सुनने के लिए मैं, वो सुन के मैं अपने मन को एकदम शांत हो जाता है और मुझे एकदम आनंद की अनुभूति होती है। तो वो मैंने, वो जो आनंद की अनुभूति है वो मैंने तुझे दान कर दिया मृत्यु के समय, तेरे मृत्यु के समय मैंने दान किया। अच्छा मैं नहीं जानती, तुम तोते से बात कर लो। तो तोता जो है, अब आप बोलोगे आदमी तोते से कैसे बात कर सकता है, तो आज भी महाराष्ट्र में ग्रंथ है सहदेव भाडली करके, उसमें हर प्राणी का आवाज़ आप डिकोड कर सकते हो, उसमें लैंग्वेज दिया हुआ है कि ये पंछी ने ऐसा चीज आवाज़ को कलह किया तो उसका मतलब क्या है, ये सब है उसमें। कुत्ता ऐसा भौंका तो उसका मतलब क्या है। लेकिन प्रॉब्लम है कि वो आप सीख लीजिएगा तो उसके बाद आप फिर सब, सबका आवाज़ समझने लगेगा तो यू मे गो मैड, इसलिए जनरली सिखाते नहीं है। तो ठीक है, अब देखिए पंछियों का आवाज़ आ रहा है, तो ये पंछियों का आवाज़ जो है आपको डिकोड होने लगेगा। वो बोल रहे हैं कि गदाधर बहुत टाइम ले रहा है तो <laughs> मुझे दिक्कत हो सकता है, तो ऐसा है। तो तोते से बात किया, तोता बोला कि देखो मैं नहीं जानता कि इसको क्या प्रसन्न हो रहा है, लेकिन मैं रोज़ सुबह जो है मैं, मैं पहले पिछले जन्म में ब्राह्मण था और मैं एक gurukul में मैं, मैं जो है gurukul पढ़ाता था, लेकिन मैं बहुत घमंडी हो गया था, मुझे संस्कृत बहुत अच्छे से आता था, तो मैं सारे मंत्र इतने मीटर में बोलता था, छंद और मीटर लगा के बोलता था एकदम परफेक्ट। तो मेरे को बहुत घमंड था अन्य लोगों से, तो मेरे घमंड के कारण किसी आदमी मुझे श्राप दे दे कि जाओ तुम घमंडी हो ना तो तुम तोता बन जाओगे, बड़े संस्कृत के तुम रट्टूबाज बन रहे हो, तो मुझे तोता बनना पड़ा। तो लेकिन तोता बना तो मेरा पुण्य था, इसलिए मुझे तो वहाँ आना पड़ा, वहाँ जन्म जब मेरा gurukul में मुझे मेरा पहला पिंजरा जो था वो gurukul में था। तो उधर जो बच्चे थे gurukul के, वो लोग पहला अध्याय गीता का रोज़ सुबह पाठ करते थे और उतना मुझे रट गया। उसके बाद मुझे वहाँ से किसी ने यहाँ लाया और इस वेश्या को दान में दे दिया। तो अब ये वेश्या के घर में तो कोई पाठ वाठ होता नहीं, तो मैंने सोचा मैं ही कुछ पाठ कर दूँ, और वो रोज़ सुबह मैं जो है पहला अध्याय जो मैंने रटा था वहाँ पे, वो मैं यहाँ पे रोज़ गाता हूँ। और वो देख के ये जो वेश्या है ये कुर्सी पे लेट के बहुत खुश हो जाती है। तो वो तो बोले तो पहले अध्याय का पाठ सुन के और उसका जो पुण्य है वो किसी ने अगर प्रदान कर दिया तो आप वैकुंठ जा सकते हैं। तो सोचिए गीता का पाठ करेंगे तो आप कहाँ पहुँच जाइएगा। तो ये हमारा फॉर्चून है। तो हमें समझना चाहिए कि पुनर्जन्म तो होते रहेगा, लेकिन जब तक हम उस उच्चतम चेतना तक नहीं पहुँचेंगे, उस विष्णु के भक्त के स्तर तक नहीं पहुँचेंगे, तब तक हमें मुक्ति नहीं मिलेगा। तब विष्णु जी लक्ष्मी को बोलते हैं वो अभी आया है, चलिए फीस्ट करते हैं, आज उसके लिए बहुत पकवान बनाएँगे, आनंद करेंगे। और फिर ये चीज़ पार्वती जी को शिव जी बताते हैं पहले अध्याय का महात्म्य ये है। पार्वती हे भवानी, ये पहले अध्याय का महात्म्य है। ऐसे दूसरा तीसरा अध्याय का बताते रहते हैं, ऐसा है। तो बहुत बहुत धन्यवाद। आज मैंने आपका कुछ पाँच मिनट एक्स्ट्रा ले लिया, लेकिन पाँच छः मिनट, तो थोड़ा स्टोरी एंड कभी कभी होता है तो मैं दो मिनट जल्दी छोड़ देता हूँ, आज छः मिनट एक्स्ट्रा ले लिया। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। कल मिलेंगे और कल हम लोग जैसे नरसिंह लीला पे चर्चा करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। कल नरसिंह चतुर्दशी, आप में से जो जो उपवास रखना चाहते हैं उपवास रख सकते हैं। शाम को छः बजे तक, साढ़े छः तक जब सूर्यास्त होता है तब आप एकादशी का फल या कुछ ऐसा अन्न प्राशन कर सकते हैं। अन्न दूसरे दिन खा सकते हैं चतुर्दशी के दिन। और सात और आठ को मैं corona and world global issue, ये मैं थोड़ा इस पर डिस्कस करूंगा। और फिर हम लोग नौ तारीख को हमारा gurukul देखेंगे, तत्पश्चात बाकी हम हमारा फिलोसफिकल टॉपिक्स चालू रखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ बनने के लिए। Hare Krishna. Srila Prabhupada की जय।